हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप लोगों को CISF head constable ministerial पुरानी वाली रिक्रूटमेंट का जब भी एग्जामिनेशन शेड्यूल मिला तब कोई ना कोई दोस्तों अड़चने आई, यानी उसके एडमिट कार्ड नहीं जारी हुए, उसे पोस्टपोन कर दिया गया। इस बार भी दोस्तों कुछ इसी तरीके की फंडा चल रहा है। किसी ने एक कोर्ट केस कर दिया है इस रिक्रूटमेंट में। अब इस कोर्ट केस की वजह से परीक्षा कंडक्ट होगी या फिर पोस्टपोन इस बार भी होगी। आप लोगों को इस वीडियो में पूरी इन्फॉर्मेशन मैं साझा करने वाला हूं, तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बने रहिए। वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आप लोगों को हर एक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। ये कोर्ट केस कहाँ पर हुआ है? दिल्ली हाई कोर्ट में दोस्तों कोर्ट केस हुआ है और इसकी सुनवाई एडवोकेट अजय गर्ग के द्वारा किया जाएगा उनतीस पाँच, यानी दोस्तों उम्मीद है कि कल इसका सुनवाई होगी और कल ही इसके फैसले आ जाएंगे। ये कोर्ट केस दोस्तों इस मुद्दे पर हुआ है, नॉर्मलाइजेशन के मुद्दे पर। उस प्रोसेस पर आपत्ति थी किसी स्टूडेंट को तो उसने कोर्ट केस किया। लेकिन दोस्तों आप लोगों को यहां पर सबसे बड़ा सवाल उठते हैं, ये परीक्षा अब कंडक्ट होगा या कोर्ट केस की वजह से पोस्टपोन्ड होगा एग्जाम? कोर्ट केस करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं होते हैं, कोर्ट केस कोई भी कर सकता है और रिक्रूटमेंट की शेड्यूल जो होते हैं परीक्षा वगैरह, उसे कोर्ट केस की वजह से जल्दी नहीं पोस्टपोन किया जाता है। दरअसल दोस्तों यहाँ पर आप लोगों का बहुत बड़ा मुद्दा भी नहीं है, नॉर्मलाइजेशन एक मुद्दा है और नॉर्मलाइजेशन एग्जाम कंडक्ट होने के बाद ही होते हैं। रिक्रूटमेंट सेल दोस्तों पूरी तैयारी लगभग कर चुका है, आपकी परीक्षा कहाँ कहाँ पर, कौन कौन से जगह पर कैसे कंडक्ट होगा, और उम्मीद है कि ये कोर्ट केस की वजह से आपकी परीक्षा पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। अगर परीक्षा पोस्टपोन भी हुआ किसी भी कारण से, थोड़ा बहुत खिसका भी, तो दस से पंद्रह दिन खिसकेगा, दस से पंद्रह दिन बाद कंडक्ट करा लिया जाएगा परीक्षा, लेकिन आपकी परीक्षा कंडक्ट होगी। अब उनतीस पाँच यानी उनतीस मई को इसकी इंफॉर्मेशन निकल कर आएगी फिक्स कि क्या कुछ हुआ, आखिर में पोस्टपोन होगी या फिर परीक्षा कंडक्ट कराई जाएगी। इसके अलावा दोस्तों आप लोग प्रिपरेशन में लगे रहिए। जैसा कि हमने बताया, परीक्षा अगर पोस्टपोन भी होते हैं तो बहुत दिनों के लिए पोस्टपोन नहीं होगा। इसके अलावा दोस्तों जैसे ही कोई नई इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए आएगी डेफिनेटली हमारे द्वारा इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिए और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें।